जय भैरव बाबा की। मेरे प्रिय दर्शकों, सबसे पहले तो आपके मन में विराजते ईश्वर को मेरा सादर प्रणाम। मेरी ईश्वर से प्रार्थना है कि ईश्वर आपको बुराइयों से बचाए और अच्छाइयों के संपर्क में आपको रखे, आपके घर में सुख समृद्धि आए और खुशी आए। भैरव बाबा की कृपा आप पर और आपके परिवार पर बनी रहे। मेरे प्रिय दर्शकों, आप सभी को दीपावली की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। तो मेरे प्रिय दर्शकों, आज का जो हमारा ये विषय है ये है कि कैसे माँ लक्ष्मी की पूजा करें, कैसे पूजन करें जिससे हमारे घर में सुख समृद्धि और स्थायी संपत्ति प्राप्त हो, माँ लक्ष्मी का वास हो। मेरे प्रिय दर्शकों, सबसे पहले मैं बताने जाऊंगा पूजा में कोड़िया और कमल पुष्प का बहुत महत्व है। कौन सी सावधानी रखने से वारे न्यारे होंगे हमारे, कौन से सावधानी रखने से माँ लक्ष्मी कृपा होगी हमारे ऊपर। मेरे प्रिय दर्शकों, एक ही दिन रूप चतुर्दशी और दीपावली क्यों मना रहे हैं, ये हमने आपको पिछले वीडियो में बताया था, आपने जान लिया होगा। अब हम बात करेंगे पंच पर्व के मुख्य पर्व दीपावली की। देखिए, दीपावली पर्व पर पूजा करते समय कुछ विशेष बातों का ख्याल रखना बहुत जरूरी है, जिससे निश्चित रूप से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है और आपके घर में माँ लक्ष्मी आती है। अन्न और धन के भंडार हमेशा आपके भरे रहते हैं। लेकिन क्या महत्व है, सबसे पहले तो ये है कि पूजा में बैठे तो जोड़े से यानी पति पत्नी दोनों बैठे और फिर पूजन करें, क्योंकि पूजा का लाभ तब ही मिलता है जब जोड़े से पूजन किया जाए। आपको ध्यान रखना है कि जब माता सीता रावण के यहाँ कैद थी, तब उनकी मुक्ति के लिए युद्ध में विजय की कामना के लिए श्री राम ने रामेश्वर में पूजा की, तो सोने की सीता को बनाकर गठबंधन कर फिर पूजा की। क्यों? क्योंकि गठबंधन का अर्थ है कि एक का कर्म, एक कर्म में दोनों भागीदारी बने। पत्नी को वामांगी कहते हैं, लेकिन पूजन के समय पत्नी वाम नहीं दाहिनी ओर बैठनी चाहिए। दूसरा, अग्नि को बनाए पूजा का साक्षी, और पूजन के समय पूरे घर में दीपक जगमगा रहे हो, लेकिन पूजन प्रारंभ करने से पूर्व आपको घी का दीपक प्रज्वलित करना है, क्योंकि अग्निदेव आपकी पूजा के साक्षी बनते हैं। एक घी का दीपक और एक तेल का दीपक आप जरूर लगाएं। तीसरा, पूजन के समय परिवार के सभी सदस्य सज धज कर नए कपड़े पहन कर बैठे और संभव हो तो पूजा आदि रात के बाद करे, जो मैं आपको आगे बताऊंगा। मध्य रात्रि के समय ही महानिशा आती है और महानिशा में भी पूजा आराधना करना सर्वश्रेष्ठ फल प्रदान करने की गारंटी होती है। इसे आप ध्यान से समझ लें। दीपावली की रात्रि में चार पहर होते हैं, प्रथम निशा, दूसरा तारू और तीसरा काल और चौथा महा। दीपावली की रात्रि में आधी रात के बाद यानी लगभग डेढ़ बजे के आसपास का समय महानिशा का समय निरूपित किया गया है। मान्यता है कि इस काल अवधि में माँ लक्ष्मी की साधना करने से अक्षय धन धान्य की प्राप्ति होती है। माँ लक्ष्मी से संबंधित ग्रंथों में यह उल्लेख आता है कि दीपावली की रात्रि में आधी रात के बाद जो मुहूर्त होता है उसे माँ निशा कहते हैं। और ज्योतिष गणना की बात करें तो दीपावली के दिन सूर्य और चंद्रमा दोनों ही ग्रह तुला राशि में होते हैं। तुला राशि के स्वामी शुक्र ग्रह है, जो सुख सौभाग्य देते हैं, समृद्धि का कारक है। तब माँ लक्ष्मी पूजन से धन धान्य की प्राप्ति होती है। आप देखिए उदय तिथि के अनुसार 12 नवंबर को दीपावली पूजन के लिए शुभ मुहूर्त। देखिए पहले तो सिंह लगन जो रात को बारह अट्ठाईस से सुबह दो तिरालीस तक है, देर रात संभव नहीं है तो उससे पहले वृषभ लगन जो शाम को छः बजे से सात सत्तावन तक पूजा करना चाहिए। वृषभ और सिंह लगन को स्थायी मतलब लगन माना जाता है, क्योंकि हम स्थायी रूप से माँ लक्ष्मी को पाना चाहते हैं। अब कैसे करें पूजन? सर्वप्रथम गणेश जी की पूजा करें, फिर पूजन कलश स्थापित करें, लक्ष्मी प्रिय कल्पों की पूजा करें जैसे कोड़ी शंख आदि। अगर आपके पास श्री यंत्र कुबेर यंत्र है, कोई भी लक्ष्मी यंत्र है तो उसकी पूजा करें। dhanteras के दिन जिन नए सिक्कों को खरीदा अपने चांदी के, उनकी भी पूजा करें। ध्यान रखें इस पूजा के समय आप घर में जितनी भी पुराने सिक्के हैं, जो आपने पिछली dhanteras या उससे पिछले समय में जितने भी आपने चांदी के सिक्के खरीदे हैं, उन्हें भी सिक्कों के साथ अभिषेक पूजन करें। साथ ही घर में जितनी भी सुहागन महिलाएं, माताएं, बहनें हैं, उनके पहने हुए जेवर आदि, रुद्राक्ष माला कुछ भी आप पहनते हो वो शामिल करें और रात भर उन्हें पूजन सामग्री के साथ पूजन स्थल पर ही रहने दें। माँ लक्ष्मी पूजन में अंजलि मुद्रा बनाकर सुख समृद्धि का वर मांगे। याद रखें माँ लक्ष्मी को कभी हाथ नहीं जोड़ने चाहिए। अंजलि करके ऐसे आप हाथ जोड़कर आप जो है मतलब माँ से मांगे। अंजलि मुद्रा बनाइए, फिर निवेदिता प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। पहले माँ लक्ष्मी के समक्ष पूजा स्थान पर एक दो पटाखे या खूबी फुलझड़ी आप शगुन के रूप में छोड़ दीजिए। फिर बाहर जाकर आप जैसे भी चाहे मौज मस्ती करें सकते हैं। पूजन सामग्री को वहीं छोड़कर आप पूजन कक्ष बाहर आए। याद रखें कि आपको ना तो हाथ जोड़ने हैं और ना ही पूजा समाप्ति के बाद आरती उतारनी है। आरती के स्थान पर संभव हो तो स्वस्तिक वाचन कर सकते हैं। अब विशेष बात, पहला, दीपावली पूजन के समय कुछ बातों का विशेष रूप से ख्याल रखना चाहिए। माँ लक्ष्मी जी जिस तस्वीर पर खड़ी हो और आशीर्वाद दे रही हो वो तस्वीर कभी भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वो माँ लक्ष्मी स्वरूप नहीं है। उल्लू माँ का वाहन है जो रात के समय क्रियाशील रहता है और निर्जन स्थानों पर रहता है। जिसे तस्वीर में माँ उल्लू पर विराजित हो वो तस्वीर न लगाए मंदिर में। दूसरा जो है, माँ लक्ष्मी के आठ स्वरूप हैं, उनमें से किसी भी स्वरूप को घर में आप स्थान दे सकते हैं, लेकिन गृहस्थ लोगों के लिए बैठी हुई लक्ष्मी संपन्नता का प्रतीक है। घर में ऐसी तस्वीर लगाए जिसमें माँ लक्ष्मी बैठी हो। ऑफिस फैक्ट्री पर जहाँ मशीन का काम या दुकान हो वहाँ खड़ी लक्ष्मी की मूर्ति हो सकती है। तीसरा, आरती नहीं करनी चाहिए। एक विशेष बात मैं आपको बताना चाहता हूँ प्रिय साथियों, इसमें बहुत सारे लोगों को गलतफहमी है, आप दीपावली पूजन के बाद माँ लक्ष्मी की आरती क्यों करते हैं। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ कि आपको आरती नहीं करनी चाहिए, क्योंकि लक्ष्मी और श्री गणपति ये दोनों आधे देव हैं, यानी आधे दिन ऐसी मान्यता है कि पूजन के बाद जब आरती की जाती है तो देव विसर्जन हो जाते हैं, यानी अपने लोक चले जाते हैं, अर्थात वे अपनी जगह पर लौट जाते हैं। लेकिन आदिदेव होने के कारण उन्हें विदा नहीं किया जाता। इनकी अवस्था तो जन्म से मृत्यु तक होती है, इसी कारण आरती नहीं करनी चाहिए। हाँ, आप पंडित जी से पूजा करवाए तो आप पंडित जी से कहें कि आरती की बजाय आप स्वास्तिक वाचन करें, जल से आरती करें, यजमान को आशीर्वाद दें। आप देखिए, जब आप शिव जी और गणेश जी की कोई भी पूजा रूटीन में करते हैं तो वो आते हैं और फिर आप आरती करते हैं, फिर वो अपने जो लोक में लौट जाते हैं। हम क्या चाहते हैं कि दीपावली पर माँ लक्ष्मी स्थायी रूप से रहे, गणेश जी रिद्धि सीधी के दाता है, रिद्धि सीधी देते रहे। जब आरती कर लेंगे तो वापस चले जाएंगे। आप स्वयं भी यदि पूजा कर रहे हैं तो आर्थिक स्थान पर स्वस्ति वाचन आप करें। चौथा जो है, माँ लक्ष्मी के सामने हाथ न जोड़े। माँ लक्ष्मी पूजा में उन्हें हाथ नहीं जोड़ने चाहिए। हाथ जोड़ना वैसे तो आदर का सूचक है, किसी का आगमन पर हम हाथ जोड़कर विदा करते हैं तो उसे आमंत्रित करते हैं, तो विदा के समय भी हाथ जोड़ते हैं, यानी हाथ जोड़ना विदा का सूचक है। माँ लक्ष्मी तो दात्री है, सदैव अपने भक्तों पर कृपा करती है, कुछ ना कुछ प्रदान करती है। अब सुनिए पांचवा, देखिए, सुख समृद्धि दान या शांति और संतोष, यश और कीर्ति, विद्या, तप, बल, दान, ज्ञान और कौशल, सद्गुण, धर्म, अर्थ, मोक्ष, सभी कुछ देने वाली माँ लक्ष्मी ही तो है। ऐसी महालक्ष्मी को हम विदा कैसे करें? इसलिए माँ लक्ष्मी पूजन के पश्चात अंजलि मुद्रा बनाकर सिर झुकाए और वर मांगे कि आपकी कामना पूर्ण होगी और सदा के लिए माँ लक्ष्मी आपके घर में स्थायी हो जाएगी। अब सुनिए छठा, दीपावली पूजा के बाद पूरी रात एक मिट्टी के बर्तन में या एक मिट्टी के दीवे में आप घी डालकर दीवा जलाए, पूरी रात ये जलता रहे और थोड़ा-थोड़ा घी भी डालते रहे ताकि वो बुझ ना जाए। अगर बुझ भी जाए तो कोई गलती नहीं है, क्षमा मांगकर वापस चले जला दीजिए उसे। कोड़िया और कमल पुष्प अवश्य अर्पित करिए। यदि यह सावधानी आपने रख ली तो समझो कि माँ लक्ष्मी कृपा आप पर हो जाएगी और आपके न्यारे वारे हो जाएंगे। अब अंत में जानते हैं वह चमत्कारी उपाय जो माँ लक्ष्मी को आपके पास बुलाने पर मजबूर कर देंगे। देखिए, क्योंकि लक्ष्मी पाना आपका भाग्य नहीं है, आपका अधिकार है और यह अधिकार इन्हीं साधनों के पद पर चलकर मिलता है। दीपावली पूजन से पूर्व ही आप 108 अशोक के पत्ते घर लाकर रख दें। दीपावली पूजन के समय इन पत्तों पर श्रीम आप लिख दीजिए। मंत्र का जाप करते हुए हर पत्ते पर कुमकुम और रोली से सिर्फ श्रीम आप लिखे और पूजन के बाद इन पत्तों की अंदर माला बनाकर अपने निवास के मुख्य द्वार पर लगा दे। अगले दिन प्रातः धूप दीप नैवेद्य अगरबत्ती अर्पित कर लाल वस्त्र में जो भद्र बालों को बांधकर उस पर सिंदूर और चमेली का तेल मिलाकर श्रीम लिखकर बरस भर उसे अपनी तिजोरी में रहने दे या मंदिर में लगे रहने दे। फिर 21 दिनों तक लगातार श्रीम मंत्र की माला 121 आप जाप करें, 11 अगरबत्ती या धूप जलाए, फिर बरस भर उसमें अपनी तिजोरी या मंदिर में आप इसे रख दीजिए। अगली दीपावली पर विसर्जित कर नया प्रयोग आप ऐसे ही कीजिए। मेरे प्रिय साथियों, आपको और आपके परिवार को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। सुख समृद्धि के साथ आप रहे। घर में लड़ाई झगड़े आपको बिल्कुल नहीं करने हैं और नशा पत्ता, चोरी चाकरी, झूठ बोलना ये सब आप बंद कर दीजिए, क्योंकि माता लक्ष्मी आ रही है। तो घर का वातावरण अच्छा बनाइए, आप सभी लक्ष्मीवान बने, ऐसी प्रार्थना करते हुए एक बात कहना चाहूँगा, हमेशा स्वस्थ रहे, मस्त रहिए और व्यस्त के साथ आप जीते रहिए और आगे चलते रहिए। तो प्रिय दर्शकों, आपके घर में विराजते ईश्वर को मेरा सादर प्रणाम।